जय गौ माता, जय गोपाल, सादर हरिस्मरण, जय हिंद, जय भारत, जय तेजाजी की। और सब आप कैसे हैं? सब लोग आइए, जुड़िए, आज चर्चा करते हैं CLC के पेज पे, CLC के मंच पे। सभी छात्र छात्राओं से, अभिभावकों से आज मुझे भी संवाद करने का सौभाग्य प्रदान स्वर्ण जी ने किया है। आज हम आपसे कुछ समय के लिए चर्चा करेंगे। प्रतिदिन जैसे पूरी CLC की टीम आपके साथ जुड़ती है, संवाद करती है, आपको, बच्चों को, अभिभावकों को निर्देशित करती है, उसी चरणबद्ध श्रृंखला में आज मुझे भी अवसर मिला है एक बहुत बड़े परिवार से मिलने का, एक बहुत बड़े ऐसे समूह से मिलने का जो परिवार, समाज, राष्ट्र निर्माण में अपनी जो महती भूमिका निभा रहे हैं और निभाने के लिए तैयार हो रहे हैं, ऐसे समूह है परिवार से मुझे मिलने का अवसर मिल रहा है। तो मैं सभी से आग्रह करूंगा कि आप जब सभी जुड़िए, सभी लोग, और सभी को जोड़िए, शेयर करिए, ताकि आज की विधिवत मैं चर्चा प्रारंभ करता हूं। एक बहुत बड़े परिवार से आज मैं भी स्वयं भी ऐसे महसूस कर रहा हूं अच्छा कि ऐसा जो परिवार जो एक पिछले 25 वर्ष की अथक मेहनत के फलस्वरूप, परिणाम स्वरूप जो स्थापित की है, उससे मिलने का जो मुझे अवसर प्रदान हुआ हुआ है उसके लिए तो आप जुड़िए सब लोग, और विधिवत बाद में मैं चर्चा आज के संदर्भ में प्रारंभ करूंगा। सब लोग जुड़ जाएं। CLC की टीम भी पूरी जुड़ रही है। मनोज जी डाखा CLC फतेहपुर से, नरपत सिंह जी पालावत, ध्यान चौधरी, सोनू सेनपुर, जय CLC. चलो तो अपन आज विधिवत चर्चा प्रारंभ करते हैं। उससे पूर्व आप सभी जुड़े हुए छात्र छात्राओं को, अभिभावकों को, CLC की पूरी टीम को जय CLC की, जय गोमाता, जय गोपाल, सादर हरिस्मरण, जय तेजाजी की, जय भारत माता की, वंदे मातरम। आज एक शेखावाटी नहीं, पूरे राजस्थान का जो बहुत बड़ा शिक्षा के क्षेत्र में अपना महत्व रखता है, अपना वजूद रखता है, ऐसी संस्था CLC के पेज से और CLC के परिवार में मैं बैठ करके आपसे संवाद कुछ समय शिक्षा संस्कार के विषय पे चर्चा करेंगे। जैसा कि आज का विषय है शिक्षा संस्कार और सरोकार, इस विषय को मैं बाद में लूँगा, लेकिन एक CLC जो है उसको कौन नहीं जानता, और विशेषकर अभी जो लाइव जुड़े हुए हैं अभिभावक छात्र छात्राएं, जो भी मित्र मंडली, वो तो CLC को सब जानते हैं। मैं ऐसा नहीं मानता कि CLC के बारे में कुछ मैं बताऊंगा, बताने की आवश्यकता है, बताने की ज़रूरत है, मैं ऐसा नहीं समझता। परंतु मेरे मन में एक ज़रूर भाव आ रहा है कि CLC का एक जो पहलू है उस पे मुझे आज चर्चा करनी की आवश्यकता मैं महसूस कर रहा हूँ, ज़रूरत महसूस कर रहा हूँ। और ऐसा तो नहीं है कि उस विषय को भी लोग नहीं जानते हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि संभवतः CLC का आध्यात्मिकता का, धार्मिकता का, राष्ट्रीयता का जो एक भाव है वो जानना पहचानना बहुत ही आवश्यक है। देखो, CLC ने बहुत कुछ दिया है इस देश को, ऐसे ऐसे बच्चे बच्चियां छात्र छात्राओं को तैयार करके देश को समर्पित किया है। एक नहीं, सैकड़ों नहीं, हजारों की संख्या में CLC ने डॉक्टर्स दिए हैं, इंजीनियर्स दिए हैं, और भी बहुत कुछ दिया है, अच्छे इंसान दिए हैं, वो तो है ही है। लेकिन उस देने के पीछे जो बहाव है CLC का, और उस देने के पीछे जो एक बहुत बड़ा कारण है, एक संकल्प है, एक दृढ़ता है, उस पे चर्चा करना आज मैं बहुत ही आवश्यक समझूंगा। CLC और मेरा बहुत बहुत से ऐसे बिंदु हैं जिन पे संयोगवंश समानता बन रही है, बनती है। CLC प्रारंभ हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में, इकतीस जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से CLC प्रारंभ हुई थी। और मेरा भी संयोग ही ये बन रहा है, बना है कि उन्नीस सौ छियानवे में ही मैं बुधगिरि मढ़ी की गद्दी पे बैठा था। हालांकि मेरी संन्यास की दीक्षा सन चौरासी में हो गई थी, लेकिन ये दो सौ चौदह वर्ष प्राचीन श्री बुधगिरि मढ़ी की पीठाधीश्वर का गद्दी पे बैठने का अवसर भी मुझे छियानवे में मिला था, उन्नीस सौ छियानवे में। और उन्नीस सौ छियानवे में ये एक CLC प्रारंभ हुई थी, तो ये एक बहुत ही संयोगवंश साथ साथ ही मेरा आध्यात्मिकता का सफ़र, सेवा का सफ़र और CLC का शिक्षा का सफ़र प्रारंभ जो हुआ है वो एक साथ ही हुआ है। और इससे आगे भी मैं कहूँ तो CLC जिसको स्थापित किया है और एक सपना सजो करके पूरे क्षेत्र को, पूरे राजस्थान को और राजस्थान से बाहरी लड़कों को जो एक विचार दिया है, मेरे मित्र, मेरे साथी श्रवण जी, आप आश्चर्य करेंगे मैं मित्र क्यों बोल रहा हूँ, साथी क्यों बोल रहा हूँ, मेरे मित्र ही हैं, भाई से भी बढ़कर मित्र होता है, इसलिए भाई बोलने की आवश्यकता नहीं, और मेरे साथी हैं। और मेरा स्वभाव भी ऐसा ही है, जैसे आप अपने बॉस का, बॉस के नाम से जानेंगे आप, जैसे आप अपने बॉस का स्वभाव जानते हैं, एक उमंगता का, एक खुशी का, एक अपनापन का, छोटे बड़े का भेद रहित का, और एक हंसमुख मिजाज का जो एक स्वभाव है मेरे मित्र का, श्रवण जी का, वो एक बहुत बड़ा मेल खाता है मेरे से भी, क्योंकि ऐसा स्वभाव होना आवश्यक है। वही कोई ऐसे स्वभाव वाला ही व्यक्ति समाज को कुछ दे सकता है। और मेरा तो मानना है कि CLC के पीछे श्रवण जी का जो संकल्प है और संकल्प के साथ साथ उनकी जो एक दृढ़ इच्छा शक्ति है, जुनून है, मैं तो बहुत बार देखता हूँ, हालांकि उम्र के हिसाब से लोगों में एक निष्क्रियता से धीरे धीरे आने लग जाती है, लेकिन बहुत बार चर्चा करता हूँ मैं तो तब जैसे जैसे उम्र बढ़ती है श्रवण जी की, वैसे वैसे उनकी जो लगन है, उनका जो ऊर्जा है वो बढ़ती जाती है। और एक काम के पीछे एक जुनून का भाव लेकर के, एक दृढ़ संकल्प का भाव लेकर के जैसे काम कर रहे हैं श्रवण जी, ये प्रेरणीय है वास्तव में ही। मैं तो स्वयं भी बहुत बार प्रेरणा उनसे लेता हूँ। एक एक बार कई बार ऐसे जो कमजोरी का और आलस्य का सा जब भाव आ जाता है, तब देखता हूँ कि श्रवण जी कितने मेहनती हैं वास्तव में। कहाँ से एक बच्चा चला, क्योंकि उनके परिवार से तो हमारा तो बहुत पुराना नाता है, इसलिए सब ये मैं जानता हूँ। और संयोग से मेरे क्षेत्र में ही, मेरी तहसील के ही और मेरे गांव के ही रोसावा गांव पे, गांव से ही जो जन्म हुआ है CLC का, श्रवण जी का। और उनके जो पिताजी हैं, श्रवण जी के पिताजी का भी हमारे गुरुजी से बहुत बड़ा संबंध, जब वो पढ़ाते थे हमारी पंचायत में ही उनका अध्ययन का कार्य था, तो पुराना उनसे एकदम संबंध है। तो CLC अथवा श्रवण जी के भावों को मैं कहूँ तो बहुत ही अच्छे तरीके से मैं जानता हूँ। एक मित्र अपने मित्र का सारा स्वभाव, विचार, बहाव, मन का संकल्प जैसे जानता है उतना मैं जानता हूँ। इसलिए इस सपने के पीछे, साकार होने के पीछे दृढ़ता जो है श्रवण जी की, वास्तव में ये काबिल तारीफ है। हमको सबको प्रेरणा लेने की आवश्यकता, हम जिस क्षेत्र में भी हैं, लगन के साथ, मेहनत के साथ, संकल्प के साथ हम कार्य करेंगे तो कोई संदेह ही नहीं है कि हम उसमें असफल हो सकते हैं, निश्चित सफल होंगे। इसलिए मैं तो ये मानता हूँ कि बहुत ही सौभाग्यशाली वो छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने CLC को चुना है, क्योंकि CLC को चुनने का मतलब है कि व्यक्ति के निर्माण में जो कुछ प्राप्त और जो कुछ स्थापित होने की आवश्यकता है वो सब कुछ CLC में मिलती है। हम बहुत बार देखते हैं और बहुत बार वर्तमान की आपाधापी में और पाश्चात्य में, संस्कृति में और आधुनिकता में शिक्षा के साथ साथ जो एक संस्कार वाली बात है वो एक अधूरी सी देखने को मिलती है। अभिभावक भी, छात्र छात्राएं भी और जहां शिक्षा का केंद्र है वो लोग भी बस व्यक्ति को, बच्चे को, छात्रों को कैसे पैसे कमाने की मशीन बना दें इसी में लगे रहते हैं। लेकिन इससे कोसों दूर CLC ये तो बनाती ही बनाती है, लेकिन संस्कार का निर्माण, संस्कार स्थापित करने का कार्य भी CLC करती है। एक बहुत बड़ा, बहुत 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 बड़ी बात है। मैंने बहुत से ऐसे छात्रों से मुलाकात की है, मिला हूँ, जानता हूँ, जो आज CLC से पढ़ लिख करके और अपने अपने क्षेत्र में, डॉक्टरी के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में वो कार्य कर रहे हैं। मैं उनको बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूँ। हमारे फतेहपुर में भी ऐसे डॉक्टर CLC से निकल करके आज उन्होंने हॉस्पिटल चला चलाते हैं, खोल रखे हैं। तो उनका जो व्यक्तित्व है मैं जब देखता हूँ तो वास्तव में CLC के संस्कार मुझे नज़र आते हैं। तो एक बहुत खुशी की बात है, गौरव की बात है मेरे लिए भी कि एक मेरा मित्र, मेरा साथी आज सेवा का ही कार्य कर रहा है। और हो सकता है बहुत से लोगों को ऐसा लगे कि महाराज ने ये क्या बोल दिया, लेकिन छात्र छात्राओं, आपके बॉस और मेरे मित्र श्रवण जी को संत से कम नहीं है। लगेगा आपको ये अतिशयोक्ति, लेकिन ये हकीकत, क्योंकि कोई संत भगवा पहने वो ही संत हो ऐसा नहीं है। संत वो होता है जिसके हृदय में सेवा, साधना और संस्कार स्थापित हो, वो ही संत है। वो गृहस्थ है, पैंट शर्ट में है, भगवा में है, उसका कोई मायना नहीं है। जिसके हृदय में सेवा, साधना और संस्कार स्थापित है वो ही संत है। वो स्वयं इन तीनों चीज़ों को, त्रिवेणी के संगम को धारण किए हुए है, तो निश्चित उनके सानिध्य में भी कोई भी मित्र आएगा, साथी आएगा, शिष्य आएगा, वो तीनों से परिपूर्ण होगा। श्रवण जी तीनों से परिपूर्ण है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सेवा की मैं बात करूं श्रवण जी के, और ये श्रवण जी की बात कर रहा हूं तो मैं CLC की बात कर रहा हूं, क्योंकि CLC और श्रवण जी एक दूसरे के पूरक हैं।
श्रवण जी, श्रवण जी को हटा दें तो CLC नहीं है और CLC को हटा दें तो श्रवण जी नहीं। हाँ, CLC को भी हटा दें तो श्रवण जी हैं क्या? क्योंकि श्रवण जी के प्राण ही CLC हैं, इसलिए ये एक दूसरे के पूरक ही हैं। मैं CLC बोलूं या श्रवण जी बोलूं, उसमें कोई अंतर नहीं है। तो मैं कह रहा था कि सेवा, मैं अच्छी तरह CLC को जानता हूं, सेवा के क्षेत्र में बहुत आगे है CLC. यार मैंने जाना है ये, जब जब भी आवश्यकता पड़ी है कहने की जरूरत नहीं पड़ी। CLC को, श्रवण जी को, गौ सेवा का कार्य हो, राष्ट्र सेवा का कार्य हो, किसी जरूरतमंद व्यक्ति की, छात्र की आवश्यकता की जरूरत हो, कभी कहने की जरूरत नहीं पड़ी। और बिना कोई दिखावे के, बिना कोई प्रदर्शन के, जिस तरीके से CLC और श्रवण जी सेवा करते हैं, वो दृढ़ता दिखाता है, उनके भावों को, संकल्प को दर्शाता है सेवा के क्षेत्र में। और इसी का परिणाम है कि एक सेवा का जो पौधा रोपता है उसको बहुत बड़ा फल मिलता है, और ये फल हम सब देख ही रहे हैं। साधना, सेवा और साधना, साधना की अगर मैं बात करूं तो कोई कोई संत के जीवन में जो साधना होती है उससे क्या कोई कम है साधना CLC और श्रवण जी में? आज भी प्रतिदिन ऐसी शिक्षण संस्था जिसमें सायंकाल सभी छात्र छात्राओं की उपस्थिति में सुंदरकांड का पाठ होता हो, हनुमान चालीसा का पाठ होता हो, विशेष अवसरों पे यज्ञ होता हो, विशेष अवसरों पे आरती होती हो, विशेष अवसरों पे पैदल यात्रा अपने आध्यात्मिक स्थल के लिए छात्रों के साथ जाना हो, ये साधना नहीं है तो और क्या है? आध्यात्मिकता नहीं है तो और क्या है? और उस बंदे ने तो, उस व्यक्ति ने तो, उस मेरे मित्र ने तो CLC का जो सपना संजोकर साधना का भाव लेकर ही कार्य वो कर रहा है। उनके भावों के पीछे कोई दूसरा हेतु नहीं है, मैं जानता हूं। शायद दो पांच दस लोग ही ऐसे हैं, दो पांच लोगों में जितना उन श्रवण जी को जानते हैं उतना मैं जानता हूं, तो उनके भावों में कहीं कोई दूसरा हेतु नहीं है, एक साधना का हेतु है। आज वर्तमान स्थिति में संकट चल रहा है, लॉकडाउन चल रहा है, बच्चे छात्र छात्राएं सब घर चले गए, फिर भी उसके बावजूद भी CLC के मेस में जहां छात्रों के लिए प्रतिदिन तीन चार पाँच हजार छात्रों का जो मेस में भोजन बनता था, उन सब छात्रों को घर जाने के बाद भी आज भी वो भोजन वैसे ही बन रहा है, उन ज़रूरतमंदों के लिए बन रहा है, भला ही बच्चों के लिए नहीं तो आसपास में जो भी ऐसे मजदूर हैं, ज़रूरतमंद हैं, उनके लिए भोजन बन रहा है। वो साधना ही है, वो तपस्या ही है। श्रवण जी के मन में एक दृढ़ जो संकल्प है कि मैं हर गांव से डॉक्टर निकालूं, हर घर से मैं डॉक्टर निकालूं, ये साधना का ही भाव है, ये उनकी साधना ही है। और आज के समय में हम देख रहे हैं कि इस देश को डॉक्टरों की कितनी भारी ज़रूरत है। इसलिए ज़रूरी है कि प्रत्येक घर में, प्रत्येक गांव में, प्रत्येक ढाणी में डॉक्टर बने। आज हम सब महसूस कर रहे हैं और ये सपना उस बंदे ने ले रखा है और ये सपना साधना के रूप में ही वो कार्य कर रहे हैं। इसलिए जैसे मैं कह रहा था, सेवा, साधना और संस्कार, संस्कार तो उस व्यक्ति के भाव में भरा पड़ा है। संतों के प्रति, गुरुओं के प्रति, छोटों के प्रति, बड़ों के प्रति, राष्ट्र के प्रति, गोमाता के प्रति क्या संस्कार होने चाहिए वो सब जानते हैं। मैं तो उस पूरे परिवार से जुड़ा हुआ हूँ, जुड़ा हुआ नहीं हूँ, परिवार का मैं एक हिस्सा हूँ। इसलिए मैं अच्छी तरह जानता हूँ कोई भी ऐसा कार्य नहीं होता CLC में, उत्सव हो, विजय उत्सव हो, अन्य कोई कार्य हो, जो उस कार्य में किसी संत का सानिध्य नहीं हो, ऐसा कोई कार्य नहीं होता। सभी कार्यों में संतों का सानिध्य वहां प्रदान होता है। आज दो मिनट पांच मिनट संतों के दर्शन हो जाएं तो हम अपने आप को सौभाग्यशाली समझते हैं। ऐसे बड़े-बड़े संत उस CLC में आए हैं, उन्होंने सानिध्य प्रदान किया है, उन्होंने शुभ आशीष प्रदान किया है, उन्होंने आशीर्वाद दिया है। ऐसे एक नहीं, आज देश के बड़े-बड़े संत वहाँ आए हैं। ये कोई संयोग नहीं है, ये पूर्व जन्म का संस्कार है जो मैं आगे बताऊंगा तब आपके समझ में आएगी। योग गुरु स्वामी रामदेव जी हो, दीदी माँ साध्वी रितंभरा जी हो, और भी बहुत बड़े-बड़े संत, यहाँ तक कि पूज्य पथमेड़ा महाराज जी, दत्त शरणानंद जी, आज के युग के वो ऋषि हैं, किसी के घर नहीं जाते, फोटो नहीं खिंचवाते, माला नहीं पहनते, गौ सेवा में अपना पूरा जीवन समर्पित है। ऐसे संत भी उस CLC के साधना स्थली पे, तपोस्थली पे जाके अपनी ऊर्जा प्रदान की है। कितनी बड़ी बात है। और देखो, श्रवण जी का इस पृथ्वी पे प्रादुर्भाव ही संतों के आशीर्वाद से हुआ है, तो वो संत कैसे नहीं है? अब तो मानना ही पड़ेगा कि वो पैंट शर्ट वाले गृहस्थ रूप में संत हैं। श्रवण जी का प्रादुर्भाव अपने शेखावाटी क्षेत्र में सातड़ा में जो बहुत सिद्ध संत मकड़ीनाथ जी थे, उनके आशीर्वाद से श्रवण जी का जन्म हुआ है। तो एक इतने बड़े सिद्ध योगी संत के आशीर्वाद से कोई व्यक्ति, कोई बच्चा इस पृथ्वी पे आया है और वो संत नहीं है, ऐसा हम कैसे कह सकते हैं? इसलिए CLC परिवार से, श्रवण जी से हम सब जुड़े हुए हैं। ये बहुत ही सौभाग्य की बात है और इस देश के निर्माण में बहुत बड़ा योगदान CLC दे रही है, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि आज के समय में सबसे ज़्यादा आवश्यक है व्यक्तित्व निर्माण की। आज के समय सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है व्यक्तित्व की निर्माण की। संख्या की दृष्टि में देखें तो देश में खूब संख्या है, लेकिन संस्कारवान संख्या राष्ट्र भाव से, आध्यात्मिकता के भाव से, अपनत्व के भाव से, प्रेम भाईचारे के भाव से अगर संख्या देखें तो कितनी कम है। और वो कमी वाला कार्य पूरा करने के लिए जो कार्य कर रहा है CLC, इसमें कोई दो राय नहीं। इसलिए किसी के हृदय में, हमारे शास्त्रों में भी देखो आता है, भागवत जी में भी लिखा है, जिस व्यक्ति के जीवन में संस्कार नहीं है, जो व्यक्ति संस्कार विहीन है, वो मनुष्य के रूप में होकर के भी राक्षस का ही रूप है। और आज के समय में, आधुनिकता के समय में हम देखें तो परिवारों में इतना समय है नहीं कि वो अपने संतानों को, अपने बच्चों को संस्कार दे दे। वो शिक्षा के ऊपर ही अपना भरोसा रखते हैं अभिभावक भी, कि ऐसी कोई स्कूल हो, ऐसा कोई संस्था हो जहां जाकर के हमारे बच्चों को शिक्षा भी मिले और संस्कार भी मिले। इसलिए संस्कार देने का जो कार्य CLC कर रही है, एक बहुत बड़ी बात है। और मैं ये बोलूं कि सेवा, साधना, संस्कार तीनों से परिपूर्ण वो संस्था CLC, वो समूह है CLC, जिससे हम सब जुड़े हुए हैं। आज वर्तमान के छात्र हैं, पूर्व के छात्र हैं, सौभाग्यशाली हैं। मेरा एक अनुभव है जीवन का, जो मैंने कभी पढ़ा नहीं है, किसी से सुना नहीं है, मैंने खुद ने मेरे इतने वर्ष के अनुभव की मैंने बात की कि व्यक्ति के जीवन में अच्छे विचारों का कोई व्यक्ति दोस्त के रूप में, पुत्र के रूप में, पत्नी के रूप में, पति के रूप में, माता पिता के रूप में प्राप्त होता है, मिलता है, तो बहुत बड़ी बात है। भाई बहन, पिता पुत्र, पति पत्नी, इसके अलावा मैं बात करूं मित्र की, बहुत ही सौभाग्यशाली ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके जीवन में गुरु अथवा मित्र ईमानदार, प्रेम से परिपूर्ण, अपनत्व से भरे हुए, शुभ कामनाओं से भरा हुआ हृदय, ऐसा कोई मिले मित्र अथवा गुरु तो बहुत ही सौभाग्यशाली। ये जीवन के दर्शन की बात है। धीरज धर्म मित्र और नारी, आपत्ति काल परखिए चारी। धीरज धर्म मित्र और नारी, आपत्ति काल परखिए चारी। जब आपत्ति काल मतलब जब परेशानी जीवन में आती है तो ये चार लोग, चार भाव, धर्म, धीरज, मित्र और नारी, ये ही कार्य आते हैं, काम में आते हैं। उनकी परख उसी समय होती है। तो यहाँ मित्र का भी भाव आ रहा है, धर्म का भी भाव आ रहा है। धर्म का मतलब गुरु, गुरु का भी भाव आ रहा है। आपत्ति जब जीवन में आती है तब मित्र और गुरु ही, धर्म ही उस व्यक्ति को पार पाड़ते हैं। तो ऐसे गुरु अथवा ऐसे मित्र जिसको मिले हैं वो सौभाग्यशाली है, निश्चित उसमें कोई दो राय नहीं है। हम सब लोग CLC से जुड़े हुए हैं। ओंकार जी क्या कर रहे हैं जी? तो आपके सवाल भी कोई आएंगे बाद में लेंगे। आज नेट इसमें ज़रूर कम चल रहा है, मैं एक बार चर्चा कर लूँ, उसके बाद में किसी आप छात्र छात्राएं हैं, अभिभावक हैं अथवा अन्य जो लोग जुड़े हुए हैं, उनके कोई सवाल भी आएंगे, प्रश्न भी होंगे तो आप ज़रूर भेजना, उनका उन पे भी चर्चा करेंगे। लेकिन ये मेरे भावों की चर्चा है। इस लॉकडाउन के समय में प्रतिदिन CLC की पूरी टीम ऑनलाइन आकर के बच्चों को अलग अलग टिप्स देती है। मैं भी देखता रहता हूँ। मैं स्वयं भी कब से सोच रहा था कि एक CLC परिवार से प्रतिदिन जो संवाद स्वयं स्वर्ण जी खुद करते हैं, उनकी टीचरों की टीम करती है, सब करती है, परिवार से मिलती है। तो मेरे मन में भी, मैं जब जब देखता था, समय मिलता था, तो मेरे मन में भी ऐसा भाव आया कि ये एक परिवार है, CLC परिवार, इससे परिवार से मिलने का इस समय मुझे भी अवसर मिले, ऐसा मेरे मन में ही आया। मैंने बोला नहीं था स्वर्ण जी को, और संयोग ही रहा। तीन दिन पहले स्वयं चल करके, इस समय में मेरी दो चार दिन से पाँच दिन से बात होती रहती है स्वर्ण जी से, लेकिन चला करके स्वर्ण जी का फ़ोन आया और उन्होंने ऐसा भाव प्रकट किया कि ऐसा विचार है शनिवार को, सैटरडे को आप सब। मैंने कहा मैं तो स्वयं सोच रहा था कि ये जो CLC का परिवार है इससे मिलने का अवसर मुझे भी मिले, और आपके मन में ये भाव आया तो ज़रूर मैं मिलूँगा। तो आज ये अवसर प्रतिदिन आप अपने सर से, आप अपने बॉस से मिलते रहते हैं, आज मेरे से भी एक बॉस के मित्र से भी, जो ऐसा मित्र है, आप भी देख करके <laughs> आश्चर्य करेंगे, मेरे से भी मिलने का, मुझे भी मिलने का अवसर मिला। ये ये मेरे लिए खुशी की बात है, संयोग की बात है। और बुधगिरि मढ़ी में तो छोटे से छोटे बड़े से बड़े कार्यक्रम होते हैं, तो बिना CLC के टीम के उन कार्यक्रमों की पूर्णता बनती नहीं है। पिछले 25 वर्षों में बुधगिरि मढ़ी में खूब सारे कार्यक्रम हुए हैं, एक से एक कार्यक्रम हुए हैं, बड़े बड़े आध्यात्मिक कार्यक्रम हुए हैं, बड़े बड़े संतों का सानिध्य प्राप्त प्राप्त हुआ है। क्षेत्र को उन कार्यक्रमों से ऊर्जा मिली है, उन कार्यक्रमों की चर्चा निरंतर चलती रहती है लोगों में। कार्यक्रम की भव्यता के साथ कार्यक्रम की व्यवस्था को लेकर भी चर्चा चलती रहती है। कार्यकर्ताओं की उन कार्यक्रमों में व्यवस्था की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहती है, लेकिन उन कार्यक्रमों की सुचारू व्यवस्था में, उन कार्यक्रमों की बड़े बड़े कार्यक्रमों की व्यवस्था में CLC की पूरी टीम का बहुत बड़ा योगदान तो क्या कहूँ, उनका हिस्सा भी रहता है। ये CLC की पूरी टीम है। वास्तव में मैं देखता हूँ तो कैसे वर्तमान समय के साथ चलना है, कैसे बढ़िया से बढ़िया करना है, वास्तव में ये तारीफ वाली बात है। स्वर्ण जी खुद लगे रहते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि कोई नई ऐसी टेक्निक होती है जो पहले विदेश में आती है और फिर विदेश में पुरानी हो जाती है, तब वो बम्बई पहुंचती है, धीरे धीरे फिर दिल्ली पहुंचेगी और विदेश वाले उसको फेंक देंगे तब वो जयपुर पहुंचेगी और एकदम अंतिम आ जाएगी उस टेक्निक की, तब वो SIKAR शेखावाटी में पहुंचती है। ऐसी स्थितियां देखते हैं। लेकिन CLC की टीम ऐसी है जो बम्बई वो टेक्निक पहुंचती है उसके पहले ही उसको वो शिक्षा के क्षेत्र में हो कैसे बढ़िया से बढ़िया कार्य कर सकते हैं वो उपलब्ध करवाते हैं, लाते हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है। बच्चों को कितना अच्छे से अच्छे पढ़ाया जा सके, बच्चे कैसे अच्छे से अच्छे मन में अपने भाव और अपनी जो एक एजुकेशन है, शिक्षा है, उसको ग्रहण कर पाएँ, बढ़िया से बढ़िया कर पाएँ, उसके पीछे नित प्रतिदिन सपने में भी, मैं तो कह रहा हूँ आज भी जब बात हो रही थी स्वर्ण जी से तो बता रहे थे खुद, तो मैं तो जानता हूँ उनकी कल्पना में भी, ख्यालों में भी, सपने में भी यही चलती रहती है कि मैं CLC को कैसे बढ़िया से बढ़िया बनाऊँ, CLC से कैसे कैसे अच्छे से अच्छे डॉक्टर, अच्छे से अच्छे इंजीनियर निकालूं। और ये एक संयोग ही नहीं है, एक इतनी 25 वर्ष की तपस्या में CLC के द्वारा बीस हज़ार से भी अधिक डॉक्टर्स देना, इंजीनियर्स देना, ये कोई कम बात थोड़ी है साहब, कम बात नहीं है। कितने कितने डॉक्टर तो ऐसे हैं, बच्चे हैं जो मेरे परिचित हैं, जानता हूँ। मेरे पैतृक गांव के भी दो बच्चे हैं, वे विनेश नेहरा और निनेश नेहरा ये डॉक्टर निकले। और कितने ऐसे ऐसे जो बच्चे मिलते रहते हैं जब भी कभी कोई कार्यक्रम में जाना होता है संयोग से स्वर्ण जी के साथ, तो कितने ऐसे छात्र मिलते हैं जो आज कोई आरएस है, कोई कोई डॉक्टर है, कोई कहीं लगा हुआ है, कोई कभी बिजनेस व्यापार में, तो उनके संस्कारों को तो ये एक हम सब के लिए प्रेरणा है। CLC और श्रवण जी संकल्प को मजबूत रखें और नया कुछ करने का जो जज्बा है मन में उसको जिंदा रखें, उसको मरने ख़त्म होने नहीं दें। ऊर्जा जो है, सात्विक ऊर्जा जो आज नष्ट होती जा रही है युवाओं को, मैं जब देखता हूं तब तो मुझे आश्चर्य होता है हो गया युवाओं को जो एक ओजस्विता है, जो एक तेजस्विता है, जो एक ऊर्जा है, लगन है काम करने की, वो एक नष्ट प्राय मृत प्राय सी होती जा रही है। लेकिन जब CLC को देखते हैं, स्वर्ण जी को देखते हैं, तो एक चेतना आती है, वो चेतना आवश्यक है। ये मेरा भाव है, ये मेरा विचार है और निश्चित ही हम CLC से जुड़ें और CLC से जुड़कर देश के निर्माण में एक जो महती भूमिका है उसमें भी हमारा योगदान रहे, एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है। आज का युग है, शिक्षा की आपादाफी है। इस युग में जैसे मैं बहुत बार चर्चा करता हूँ, आगे पाँच जुलाई को गुरु पूर्णिमा आ भी रही है। सनातन धर्म में एक गुरु की बहुत बड़ी भूमिका भी है, बहुत बड़ा ऊंचा स्थान भी है और संयोग से उस भाव के कारण, उस श्रद्धा के कारण तथाकथित गुरुओं की भी खूब बाढ़ आई हुई है। उसके कारण चंगुल में फंस करके आस्था के नाम पर अंधविश्वास में हिंदू समाज ठगा भी जाता है। ऐसा ही कुछ हम जब देखते हैं शिक्षा के क्षेत्र में तो देखने को हमको प्राप्त होता है, दिखता है कि आज के समय में शिक्षा बच्चों को दिलानी है और इस शिक्षा की आपाधापी में खूब सारे ऐसे केंद्र भी स्थापित हो गए जिनके चंगुलों में फंस करके हम हमारे बच्चों का भविष्य, बच्चों की शिक्षा से वास्ता खो बैठते हैं। इसलिए सावधानी रखने की आवश्यकता निश्चित है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जहां बात करें CLC की, तो ये तो ऐसी संस्था है जिस पे जैसे नहीं कहते कि आंख बंद करके भी विश्वास किया जा सकता है। ये बात मैं किस विचार से कह रहा हूँ वो भी मैं आपको बताना आवश्यक समझूंगा। परिवार में, घर में जैसे माता-पिता अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, ध्यान रखते हैं, उससे कम कोई ध्यान CLC में नहीं रखा जाता है। हजारों की संख्या में जिस संस्था में, जिस शिक्षण संस्था में बच्चे हो और वहाँ उनके बॉस, उनके मुखिया, उनके गार्जियन के रूप में प्रत्येक व्यक्ति का, प्रत्येक बच्चे का नाम जानते हो, ये कोई छोटी बात नहीं है। CLC में पूरी CLC की टीम के साथ स्वर्ण जी हर बच्चे पे ध्यान रखते हैं, हर चीज़ का ध्यान रखते हैं। ऐसा नहीं है कि शिक्षा ही शिक्षा का ध्यान रखा जाता है। हमारे पास तो आपने बच्चों को पढ़ने भेजा है, हमारी पढ़ाई की जिम्मेदारी, ऐसा नहीं है। पढ़ाई के साथ साथ उनके भोजन की जिम्मेदारी, उनके संस्कारों की जिम्मेदारी, वो कहाँ घूम रहे हैं उनकी जिम्मेदारी, हर उनके स्वास्थ्य की जिम्मेदारी, एक बच्चे को जितनी आवश्यकता होती है और जितनी माता-पिता की, अभिभावक की जिम्मेदारी होती है, वो पूरी जिम्मेदारी CLC में निभाई जाती है। इसलिए CLC पे हम आंख बंद करके भी विश्वास करें तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं, ज़रूरी है। इस आपाधापी में, इस आधुनिकता में, शिक्षा के एक बाढ़ जो आ रही है उसमें हम कहीं फंस ना जाएं, इसलिए ऐसी संस्था, शिक्षण संस्था हम हमारे बच्चों को चयन के जब बारी आती है तब करें। तो इसमें ये नाम और ये मेरी तो शुभकामना है। आज ये CLC का जो पौधा है एक शेखावाटी में एक बहुत छोटे रूप में जो उन्नीस सौ छियानवे में रोपा गया था, वो पेड़, वो वृक्ष, वटवृक्ष आज राजस्थान में जयपुर से लेकर जोधपुर, बीकानेर, अलवर तक। और मेरी तो निश्चित ये कल्पना है और शुभकामना है कि उस बंदे में जो जज्बा है, उस जज्बे में इतनी ताकत है कि संभवतः पूरे भारत के बड़े-बड़े महानगर और राजस्थान का तो कोई जिला बचे ना, बचे ही ना जहां CLC का पौधा नहीं है, क्योंकि आने वाले समय में बहुत ज़्यादा आवश्यकता है संस्कार से परिपूर्ण शिक्षा हमारे बच्चों को मिले। इसलिए ऐसी संस्थाएं प्रत्येक क्षेत्र में, प्रत्येक ज़िले में, प्रत्येक बड़े महानगर में होंगी, तभी हम दे पाएंगे। इसलिए ये नहीं चालू हो रहा, इसलिए हम सबको ऐसी संस्थाओं से जुड़ने की आवश्यकता है, ऐसे मित्रों से जुड़ने की आवश्यकता है। आपके कुछ सवाल भी आए होंगे, लेकिन दूसरा जो मोबाइल है वो चल नहीं पा रहा, इसलिए मैं उसका आप सबको कहना चाहूँगा कि CLC के पेज पे और आप सबसे मिलकर के खूब अच्छा लगा। और ऑनलाइन जैसी पढ़ाई CLC करवा रहे हैं, बहुत ही अच्छी है, ज़रूरी भी है। लेकिन इसके साथ साथ जैसे ही स्थितियाँ नॉर्मल होती हैं, ऑफलाइन भी बहुत ज़रूरी है। देख रहे हैं हम हम भी, क्योंकि पहले इतना ज़्यादा वो नहीं था, लेकिन इस समय जब देखते हैं शिक्षा को, सभी ऑनलाइन सब पढ़ाई हो रही है, बच्चों को घरों में भी पढ़ाया जा रहा है, बच्चे घर में कैसे पढ़े हैं, टीचर उनको बताते हैं, ज़रूरी भी है, आवश्यक भी है। लेकिन ऑफलाइन केंद्र पे जाकर के अध्यापकों को, अध्यापकों के पास, टीचरों के पास जाकर के जो पढ़ने का और शिक्षा ग्रहण करने का और सीखने समझने का जो एक भाव है, वो ऑनलाइन में इतना मुझे शायद ज़्यादा मैं नहीं जानता, टीचर लोग ज़्यादा जानते हैं, लेकिन कहने का मतलब ऑनलाइन की पढ़ाई से बहुत महत्वपूर्ण है ऑफलाइन की पढ़ाई। लेकिन स्थितियाँ बहुत ही जल्दी नॉर्मल होंगी। नॉर्मल होते ही हम पुनः पहले की जो भाव था, पहले की जो भूमिका थी, उसी के साथ और उससे भी बढ़ कर के, उससे भी ज़्यादा ऊर्जा के साथ वहाँ जा कर के हमको पढ़ना है। और हाँ, ये अब चालू तो हुआ तो है। विद्यार्थियों को शिक्षा के साथ साथ संस्कार से कैसे जोड़ा जाए, क्योंकि आजकल पाश्चात्य संस्कृति अपने पैर पसार रही है, बच्चों को इससे कैसे दूर रखा जाए। श्रवण सेवदा, बिल्कुल श्रवण जी, बहुत ही महत्वपूर्ण बात आपने बोली है। आज के समय में ज़रूरी है कि शिक्षा शिक्षा के साथ साथ संस्कार होने आवश्यक है। और मैं तो कह रहा हूँ कि आज की शिक्षा ऐसी हो रही है लगभग जगहों में, जहाँ बच्चे को एक मशीन बनाया जाता है पैसे कमाने की, बस इसमें अभिभावकों की भी ऐसी कल्पना हो गई। और पूछ ले, उठा एक बार बात कर ले, अभिभावकों की भी ऐसी अपेक्षा हो गई कि मैं आ, मेरे बच्चों को बस कितना अधिक से अधिक पैसे कमाए, यही मुझे आ, ऐसा ही मुझे उसको बनाना है। ऐसी स्कूलें हैं जहां उनको, इसलिए बच्चे पैसे कमाने की मशीन ना बन करके परिवार, समाज, राष्ट्र को उससे जो अपेक्षाएं होती हैं वो भी उनको दे, ये बहुत ज़रूरी है। इसलिए पाश्चात्य संस्कृति से बचा करके उनको शिक्षा देना बहुत ही आवश्यक है, इसका ध्यान रखना जरूरी है। CLC पूरा ध्यान रखती है, समय समय पर उनको आध्यात्मिकता के भी यज्ञ हो, सुंदरकांड, हनुमान चालीसा हो, अनेकों ऐसे आयोजनों से जोड़ा जाता है। लेकिन उसके साथ और हम कितना अच्छा कर सकते हैं, करने की आवश्यकता है।
पाश्चात्य संस्कृति से बचाना, क्योंकि बाल मन है, हम भी वापस करके पूछ ले, हम भी जब अपने बालपन के समय में, बचपन के समय में जब जाते हैं और याद करते हैं तो उस समय बालपन के समय में एक जो भाव होता है, एक मन होता है, बुराई को ग्रहण करने का ज़्यादा होता है, इतनी विवेकता नहीं होती है ना, इसलिए जो बुराई है उसको पकड़ने में ज़्यादा ऐसे रहती है, इसलिए उससे बचा करके रखना, पाश्चात्य संस्कृति से बचा करके रखना और गलत संस्कारों से भी बचा कर रखना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए हम हमारे बच्चों को शिक्षा अच्छी से अच्छी दें,
बीस से पच्चीस मिनट और बढ़ा।
बीस अच्छी से अच्छी हम शिक्षा दें और उसके साथ अच्छे से अच्छे संस्कार दें, ये बहुत ज़रूरी है। कोई सवाल आया तो मुझे दे दे मन, ये बहुत आवश्यकता है। और ये ये आजकल एक, मैं तो कह रहा हूँ कि शिक्षण संस्थाओं पे जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। जहाँ संस्कारों की घर परिवारों में जिम्मेदारी होती थी, अभिभावकों में जिम्मेदारी होती थी, उन्होंने भी आज शिक्षण संस्थाओं पे जिम्मेदारी छोड़ दी कि शिक्षा भी शिक्षण संस्थाएं दें, अच्छी से अच्छी पढ़ाई भी वही दें और संस्कार भी वही दें। इसलिए एक बच्चे के सर्वांगीण निर्माण की जिम्मेदारी शिक्षण संस्थाओं पे ही है। सर्वांगीण विकास बोल रहा हूं मैं, सर्वांगीण विकास में सब कुछ आता है, उनके संस्कार भी आते हैं, उसका राष्ट्र के प्रति, परिवार के प्रति क्या भाव है वो भी आता है, नैतिकता भी आती है, सब कुछ आती है। सुनील जी श्योराण का सवाल एक आया झुंझुनू से, महाराज जी एक सवाल रहेगा कि बच्चा इस प्रतिस्पर्धा के समय में स्वयं को कैसे इस दबाव से दूर रखे? वाह भाई सुरा, आ, बिल्कुल प्रतिस्पर्धा, ये बहुत ही आज के समय में ये आ, सवाल आवश्यक है। देखो, प्रतिस्पर्धा आज के समय में बच्चों को मन में रखनी नहीं चाहिए, और प्रतिस्पर्धा कोई बच्चा अगर मन में रखे तो वो स्वयं से ही प्रतिस्पर्धा करे, दूसरे से प्रतिस्पर्धा रखने की आवश्यकता नहीं है। ये आज के समय में बच्चे हो चाहे बच्चों के अभिभावक हो, ये प्रतिस्पर्धा वाली जो बात है ना, ये बहुत व्यक्ति को पीछे ले जा रही है। किसी से प्रतिस्पर्धा की आवश्यकता ही नहीं है। आज संयोग से देखो, मैं मैं सेवा के कार्य में लगा हूँ और मेरा ये संकल्प है कि मेरे साधना, मेरी तपस्या, मेरा भजन सब कुछ गौ सेवा ही है। मैं गौ सेवा में ही लगा रखता हूँ, तो मैं क्यों किसी से प्रतिस्पर्धा रखूँ? मेरी गौशाला में मैं जहाँ गौ सेवा करता हूँ वहाँ उदाहरण के तौर पे एक हज़ार गौ माताओं की सेवा हो रही है, और कहीं किसी गौशाला में दो हज़ार, पाँच हज़ार गौ माताओं की सेवा हो रही है, तो मुझे उस पाँच हज़ार वाली गौशाला से प्रतिस्पर्धा क्यों रखनी चाहिए? नहीं रखनी चाहिए। मैं स्वयं से प्रतिस्पर्धा रखूँ ना कि आज मैं एक हज़ार गौ माताओं की सेवा करने की सामर्थ्य रख, रखता हूँ, मेरी सामर्थ्यता दो हज़ार गौ से गौ माताओं की सेवा करने की भी होनी चाहिए, मेरी सामर्थ्यता पाँच हज़ार गौ माताओं की भी सेवा करने की सामर्थ्यता होनी नहीं। मैं किसी से प्रतिस्पर्धा नहीं रखूं, मैं स्वयं से प्रतिस्पर्धा रखूं। जैसे एक बच्चा अस्सी प्रतिशत नंबर लेकर के आया है और एक दूसरा बच्चा है उसने नब्बे प्रतिशत ले आया है, वो दूसरे बच्चे से प्रतिस्पर्धा क्यों करे? नहीं करनी चाहिए, स्वयं से करे ना। मैं अस्सी लाया हूं, मुझे पिचासी लाने हैं, मुझे नब्बे लाने हैं, मुझे पिचानवे लाने हैं, निन्यानवे लाने, सौ प्रतिशत लाने, स्वयं से प्रतिस्पर्धा करे। वो चाहे छात्र है, वो चाहे अभिभावक है, और मैं तो कहता हूं चाहे वो संत है, प्रतिस्पर्धा स्वयं से करनी चाहिए, दूसरे से नहीं करना चाहिए। दूसरे से करेंगे तो कहीं न कहीं उसमें ईर्ष्या होगी, जलन होगी और एक खुंदक सी होगी। इसलिए दूसरे को प्रतिस्पर्धा में नहीं रखना है, हमको स्वयं को प्रतिस्पर्धा में रखना है। जिस क्षेत्र में भी हूं मैं अच्छा से अच्छा कर रहा हूं और अच्छा से अच्छा करूं। अपेक्षाएं हर कार्य में रहती हैं, पूर्णता कहीं नहीं होती, क्योंकि हम भगवान बन नहीं सकते और पूर्णता तभी होती है जब हम भगवान बन जाते हैं। इसलिए पूर्णता कभी नहीं हो सकती, भगवान हम बन सक बन नहीं सकते, पूर्णता हो नहीं सकती, अपेक्षाएं हर क्षेत्र में हैं। इसलिए स्वयं से हम प्रतिस्पर्धा रखते हुए कार्य करें। नैतिक शिक्षा को भी वर्तमान से जोड़कर देखना चाहिए। निश्चित निश्चित ही नैतिक शिक्षा जो है वर्तमान शिक्षा से जोड़कर देखने की अति आवश्यकता है। नैतिकता, व्यक्ति में नैतिकता है तभी वो व्यक्ति है, और नैतिकता है ही नहीं तो क्या उसको व्यक्ति कहेंगे? नहीं, वो तो व्यक्ति के रूप में दूसरा ही कुछ है। नैतिकता बहुत आवश्यक है। दया, धर्म, करुणा, प्रेम, ईमानदारी, अपनत्व है, जिम्मेदारी, ये सब नैतिकता के रूप हैं। नैतिकता होगी तो ही पूर्णता व्यक्ति के जीवन में आ सकती है। इसलिए नैतिकता को बहुत ही देखने की आवश्यकता है। नैतिकता बिना है क्या? और ये सब ये सब हमें वहीं मिलेंगी जहां एक समर्पित संस्था शिक्षा प्रदान करने वाली कोई हो। बिल्कुल, रामदेव जी ने भी एक जो सुझाव ही कह सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। रास्ता पूछने से पहले हम बिल्कुल, तो ये ये सब और कोई आपके सवाल हों तो आप भेज सकते हैं। और लगभग देख चालू करना इसको, पैंतालीस मिनट अपन को चर्चा करते हो गए और और कुछ सवाल आपके हैं तो भेजें। नैतिकता का और प्रतिस्पर्धा की जो बात चल रही थी, तो ये सब ज़रूरी है, आवश्यक है। और जैसे मैं कह रहा था ना कि आज के समय में जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जैसे मैं कई बार सोचता हूँ कि जो आश्रम है, मठ है, मंदिर है, संत लोग जहाँ बैठे हैं, उनकी इस समय बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ बढ़ी हुई हैं देश के निर्माण में, क्योंकि देश का निर्माण तभी होगा जब देश के लोगों के भावों में देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति समर्पण के भाव आएंगे, जिम्मेदारी के भाव आएंगे, मेरा क्या कर्तव्य है राष्ट्र निर्माण में, वो सब वो सब समझ आएगी, तभी हम देश, समाज, परिवार का निर्माण हम कर पाएंगे। और ये ये भाव विचार कहाँ से प्राप्त होगा? ये गुरुओं से ही प्राप्त होगा, संतों से ही प्राप्त होगा, अच्छी जो शिक्षा केंद्र हैं वहीं से प्राप्त होगा। इसलिए जैसे जैसे धर्म के नाम पे, शिक्षा के नाम पे आडंबर बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे ही प्रमाणिक लोगों की, प्रमाणिक मठ मंदिरों की, प्रमाणिक शिक्षण संस्थाओं की जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और एक जिम्मेदार व्यक्ति के मन में ही ये पीड़ा जाग सकती है कि ये जो समस्या है इसका समाधान करना हम सब की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। एक परिवार है, जिस परिवार में दस परिवार उस परिवार में सदस्य हैं, एक परिवार में दस दस लोगों लोग रहते हैं, लेकिन उस दस लोगों के परिवार में जो प्रमुख व्यक्ति है, जो विवेकवान है, पिता है या भाई है या पत्नी है या माँ है, उसकी जिम्मेदारी बन जाती है कि मैं दसों व्यक्तियों को एक साथ रख करके संस्कारवान रखूं, कुरीतियों से दूर रखूं, जिम्मेदारी का एहसास करवाऊं, ये सब उसकी जिम्मेदारी प्रमुख व्यक्ति की बन जाती है। तो वैसे ही आज के समय में इस पूरे देश में देखा जाए, नेताओं की स्थिति आपके सामने है, ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन संतों की और गुरुओं की और शिक्षण संस्थाओं की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है कि इस देश के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका हमारी भी हो। इसलिए हम सबको, संतों को भी और ऐसी संस्थाओं को भी सोचने की बहुत आवश्यकता है कि हम देश के निर्माण में अच्छे बच्चे तैयार करके निकालें, तैयार करें, ताकि देश का विकास वास्तविक विकास हो। सुभाष जी, क्या राजनीति को धर्म से जोड़ना सही है? सैनी बॉय सुभाष जी का एक प्रश्न आया, क्या राजनीति को धर्म से जोड़ना सही है? देखो, ये एक विडंबना है। एक पहले भी एक बात आई थी, चर्चा लगभग चलती रहती है कि राजनीति को धर्म से जोड़ना चाहिए। धर्म वास्तव में समझने की आवश्यकता है कि धर्म है क्या। उसके बाद में आपके एकदम समझ में आ जाएगी कि ऐसी कौन सी चीज है जो धर्म से अधूरी रह सकती है।
धर्म बिना राजनीति तो क्या, एक पत्थर है ना पत्थर, वो भी अगर धर्म से विच्युत है, धर्म से अलग है, तो उसका कोई अस्तित्व नहीं है। पत्थर का भी, कंकर पत्थर जब रास्ते में चलते हैं अपन, जब मिलते हैं ना, उन पत्थरों का भी धर्म है। तो राजनीति तो धर्म बिना हो वो राजनीति नहीं हो जाती है, वो तो फिर बर्बाद करने वाली नीति है। जरूरी है, जिस राजनीति में धर्म नहीं है वो राजनीति देश का भला कर ही नहीं सकती। राजनीति तो है राज और धर्म, ये अलग-अलग हो कहां से गए? आप अगर राम राज्य की कल्पना करेंगे, राम राज्य के भावों को अगर देखेंगे, तो उस राम राज्य में था क्या? उस राम राज्य में धर्म ही तो था राज में, तभी राम राज्य था। अगर राज से धर्म हंग हटा देंगे तो वो रावण राज्य होगा, राम राज्य नहीं होगा। क्योंकि रावण के राज्य में राज था लेकिन धर्म नहीं था, इसलिए राक्षसों का राज वो हुआ। और राम राज्य में राम भी, धर्म भी था और राज भी था, तब वो राम राज्य हुआ। इसलिए राजनीति से धर्म को हटाने की कोई सोचे तो वो अपने आप के विनाश की सोच रहा है, अपने देश के परिवार की विनाश की सोच रहा है। आज ये दुर्दशा ही हो रही है, इसीलिए कि हमने धर्म निरपेक्षता का एक नाम दे दिया कि धर्म निरपेक्ष देश है, धर्म निरपेक्ष राजनीति है। भाई धर्म निरपेक्ष कुछ हो ही नहीं सकता। हर वस्तु का, हर प्राणी का, हर जीव जंतु का, हर जड़ का, चेतन नहीं, हर जड़ का भी धर्म है। मैंने बहुत बार बोला, आज मैं आपसे संवाद कर रहा हूं, फेसबुक पेज के माध्यम से लाइव आपसे मैं चर्चा कर रहा हूं। इस माइक का, इस मोबाइल का ये धर्म है कि मैं बोल रहा हूं, आप सब तक पहुंचे। अगर ये अपना धर्म छोड़ देगी तो इसका अस्तित्व कहाँ है? जल है उसका धर्म है, प्यासे व्यक्ति की पास प्यास बुझाए। जल उस दिन अपना धर्म छोड़ देगा तो जल का महत्व क्या रहेगा? वायु का महत्व है कि वो प्रत्येक जीव को प्राण दे। वायु अपना महत्व जिस दिन छोड़ देगी तो उसका धर्म छोड़ देगी तो उसका महत्व बचेगा कहाँ? अग्नि का महत्व है कि वो शीतलता के साथ साथ उसके पास जो आता है उसको जलाने का भी उसका धर्म है, और वो ऐसा कार्य अग्नि छोड़ देगी तो उसका बचेगा क्या? इसलिए धर्म निरपेक्ष कुछ है ही नहीं। धर्म निरपेक्षता का नाम दे दे करके इस समय भटकाने का कार्य हो रहा है। राजनीति में धर्म आवश्यक है। इस देश का भला तभी होगा जब इस राज, इस देश की राजनीति में धर्म आएगा।
महाराज जी से एक प्रश्न है कि आज के बच्चे फास्ट फूड की तरफ भाग रहे हैं, जैसे पिज्ज़ा, बर्गर, पास्ता, जो बीमारी का घर है, इनसे कैसे दूर रखा जाए बच्चों को, कृपया इस बारे में भी बताएं। हाँ, बहुत बढ़िया बात है। रेणु ग्राम ग्राम पंचायत को सवाल है। रेणु ग्राम पंचायत जो गौ सेवा में भी अग्रणी रहे। फास्ट फूड के मायने तो आजकल मम्मी पापा भी कोई कम नहीं है, बहुत बड़ो दोस्त तो देखना ही अभिभावका में भी जावे है। उनको काम करने में बड़ा आलस होता है, कौन खाना बनाएगा, कौन सब्जी बनाएगा, कौन आटा लगाएगा, कौन रोटी बनाएगा, मैगी ले आओ, पानी में गर्म कर लो, खा लो। एक जो मम्मी पापाओं के मन में ये जो भाव आया है, ये बहुत बड़ा कारण है। बच्चों को फास्ट फूड से दूर रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये महासंकट की जो स्थिति, ऐसी बीमारी जो आई है, ऐसी गंभीर बीमारियों का सामना नहीं कर सकते। और ये देखा होगा आपने, महसूस किया होगा, विदेशों की बनिस्पत जो भारत के अलावा जो अमेरिका हो या अन्य जो देश हो, वहाँ इस महामारी से सामना करने की ताकत उन लोगों में कम है और यहाँ के लोगों में ज़्यादा है। इसका अंतर आपने महसूस किया क्या? क्यों है ये? वहाँ के लोगों ने ये फास्ट फूड खा खा के अपनी स्वयं की जो इम्यूनिटी है, रोगों से लड़ने की जो ताकत है, वो नष्ट कर दी। और यहाँ आज भी जो पुराने लोग हैं, जो कुछ लोग पुराना अपना खान पान शुद्ध सात्विक पंचगव्य का और गोगव्य का जो पान करते हैं, उनमें आज भी बड़ी बड़ी गंभीर बीमारियों से लड़ने की ताकत है। इसलिए ये पिज़्ज़ा बर्गर खा खा के हम हमारे बच्चों को हर दृष्टि से कमज़ोर कर रहे हैं। समझने की आवश्यकता है। अच्छा खाना खिलाओ, अच्छा भोजन खिलाओ, और मैं तो कहता हूँ गोवर्ती बनाओ। ये बात समझ में नहीं आएगी गोवर्ती वाली, लेकिन अच्छा खाना बहुत ज़रूरी है। और देखो, ये ये श्रवण जी भी जानते हैं इस बात को, CLC की टीम भी इस बात को अच्छी तरीके से जानती है। व्यक्ति जैसा खाएगा वैसे उसका मन होगा, जैसे खाएंगे हम वैसा ही हमारा मन होगा। याददाश्त याददाश्त हो, किसी को किसी जो चैप्टर पढ़ते हैं उसको याद करना हो, या एग्ज़ाम देने से देने जाते हैं उससे पहले की स्थिति हो, हम जो खाते हैं वैसे ही हमारी साइकोलॉजी बनती है। तो ये फास्ट फूड, ये ये जो हल्की चीज़, नकली चीज़, गंदी चीज़ खाने से व्यक्ति की स्मरण शक्ति कमज़ोर होती है, स्मरण शक्ति, विवेक कमज़ोर होता है, याददाश्त कमज़ोर होती है, स्मरण शक्ति कमज़ोर होती है, विवेक कमज़ोर होता है, तो कैसे वो विकास कर पाएगा ये। इसलिए बच्चे को, बच्चों के साथ साथ अभिभावक इस पे ध्यान दें कि हम हमारे बच्चों को, और CLC तो इसमें वैसे ही पहले से ही अग्रणी है। CLC में की मेस में जो भोजन बनता है हमने देखा है, हम हम जानते हैं, बहुत ही शुद्ध सात्विक और देसी भोजन बनता है वहाँ पे। भोजन, खाना नहीं, भोजन बनता है।
अच्छा, अगला सवाल, बहुत सारे सवाल आए हुए हैं, कुछ ले लेते हैं। आप तो बड़े संतों के प्रिय रहे हैं, बड़े संतों से क्या सीखा साझा करें महाराज। अच्छा, भास्कर विकास, अरे भाई आप तो बड़े संतों की प्रिय रहे हैं, ये बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है कि बड़े संतों के सानिध्य सानिध्य मुझे प्राप्त हुआ, आशीर्वाद प्राप्त हुआ, ये मेरे लिए बहुत गौरव की बात है, गौरव की। बहुत बार तो मैं ऐसा ऐसा फील कर, करता हूँ जब बड़े बड़े संत मुझे आशीर्वाद, प्रेम, दुलार प्रदान करते हैं तो मुझे लगता है कि इस देश में नहीं, इस दुनिया में मेरे से तो बड़ा कोई सौभाग्यशाली कोई होगा ही नहीं। बहुत से लोग ऐसे नहीं जैसे फिल्मों वालों को देख करके उससे भी ज़्यादा, वो उससे भी कई गुना ज़्यादा फीलिंग मुझे आती है। और सीखने वाली जो बात, वो तो मैं क्या बताऊं, मैंने जो सीखा है वो तो आप देख ही रहे हैं, उसके तो दर्शन आपको हो ही रहे हैं, इसलिए उसको बताने की आवश्यकता नहीं। मैंने ये सीखा है, बड़े संतों के प्यार ने, दुलार ने मुझे सेवा सिखाई है कि इस युग में सेवा से बड़ा कोई साधन नहीं है, कोई तपस्या नहीं है, कोई भजन नहीं है। वो मैंने सीखा है। और सेवा में भी सर्वोपरि गो सेवा, हर प्राणी मात्र की, हर जड़ चेतन की सेवा सर्वोपरि है। हम कीड़ियों को दाना डालें, हम सांप को भी दूध पिलाएं, गरीबों को खाना खिलाएं, बीमारों को हम इलाज दें, सेवा सेवा है। लेकिन सेवा में सर्वोपरि है गो सेवा। एक संत गो सेवा करे तो उसके जीवन में तपस्या इससे बड़ी कोई हो ही नहीं सकती इस युग में। इसलिए मैंने गो सेवा मेरे प्रिय संतों से मैंने सीखी है और ये सबको सीखने की आवश्यकता। महाराज श्री, आज के लिए ऑनलाइन शिक्षा के महत्व पर प्रकाश डालिए। आज के समय में सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहा है, पढ़ाई हो, संतों के प्रवचन हो, कुछ सामान खरीदना हो, सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहा है। लेकिन ऑनलाइन सब कुछ अच्छा भी नहीं है, ऑफलाइन भी बहुत ज़रूरी है। ऑनलाइन ही ऑनलाइन सब कुछ हो जाएगा तो मनुष्यता बचेगी नहीं, प्रेम भी हम ऑनलाइन ही करने लग जाएंगे। बड़े बुजुर्गों में बैठ करके जो सीखने वाली बात थी वो दूर चली जाएगी। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम ऑनलाइन नहीं दे सकते, वो सानिध्य से ही प्राप्त होती है। और सानिध्य ऑनलाइन से कैसे मिलेगा? अब हो सकता है कोई दिल्ली में, जयपुर में बैठा हुआ मेरी बात सुन रहा है, बात ही सुन रहा है, सानिध्य नहीं पा सकता। सानिध्य पाने के लिए तो पास ही जाना पड़ेगा। इसलिए ठीक है कुछ समय के लिए ऑनलाइन, लेकिन ऑनलाइन पूर्णता नहीं कर पाएगा, पूर्णता तो ऑफलाइन में ही है, इसलिए ऑफलाइन भी बहुत ज़रूरी है। जब से लॉकडाउन लगा है तब से ये ये सवाल जो ऑनलाइन वाला जो सवाल है, ये प्रदीप जी पंचार ने पूछा है सबलपुरा से। और अब जो सवाल आ रहा है ये प्रजापति जी का है। जब से लॉकडाउन लगा है तब से आज तक बाड़ बाड़मेर जिले के अंदर हजारों गौ भक्तों की टीम द्वारा पंद्रह हजार राशि की डोली एक पिकअप गाड़ी निराश्रित गौ माताओं को जोड़कर बहुत ही बढ़िया गौ सेवा कर रहे हैं बाड़मेर से, बहुत अच्छी बात है। अगर कोई आपसे बिल्कुल बिल्कुल कोई जलता है। आधुनिक शिक्षा के सिलेबस में बदलाव ज़रूरी है, बिल्कुल बदलाव तो बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन आज तो आप CLC परिवार के पेज पर बैठे हाँ, बदलाव करने के लिए दूसरे पेज पर आसियाँ जब बात कर से हाँ। और CLC परिवार तो वो परिवार है जो बदलाव की आप चर्चा कर रहे हैं शिक्षा के सिलेबस में, वो CLC परिवार बिना शिक्षा के सिलेबस में बदलाव करे दे रही है। इसलिए बहुत सी बातें सरकार बदलाव नहीं भी करे तो भी आप कर सका, अब जरूरी है। शायद सरकार तो कौन करेगी, मान घर के बारे मारवाड़ी में आगो में मारले घर के बारे नाली है, नाली गंदी हो रही है, नगर पालिका तो आकर सफाई कौन करेगी, थे कर लो, थाने कोई मना थोड़ी ना करे। नगर पालिका कद आवेगी कद नहीं करेगी, बात नहीं करेगी तो बाद में नुकसान थानी है, मच्छर गंदगी थारे ही घर के सामने है। इसलिए बहुत सा बहुत से ऐसे कार्य होते हैं जो हम सरकार के भरोसे छोड़ के गलत करते हैं। हमको करना चाहिए ना, हम जितना कर सकते हैं करना चाहिए। सरकार सिलेबस नहीं बदल रही, बदलना चाहिए, जरूरी है, हम कहते हैं, मांग करते हैं, लेकिन नहीं बदल रही तो हमें तो कम से कम हमारे बच्चों को जो बदले हुए सिलेबस की हम मांग कर रहे हैं उनसे जो सीख सीखना है वो हम सिखा सकते हैं ना। मैं अगर अभिभावक हूँ तो मैं मेरे बच्चों को सिखाऊंगा, मैं अगर शिक्षा संस्था चलाता हूँ तो मेरी शिक्षण संस्था में ऐसे ऐसे कार्य करूँगा, और मैं अगर कोई संत हूँ तो मेरे पास जो आएंगे उनको मैं कहूँगा भाई महाराणा प्रताप महान थे, आप ये सीखो, छत्रपति शिवाजी राष्ट्रभक्त थे, हिंदुत्ववादी थे, आप सीखो। ये तो हम सिखा सकता हूँ, बता सकता हूँ, बतानी चाहिए, कहानी सुनानी चाहिए। ओम नमो नारायण महाराज जी, जय गौ माता की, आदेश आदेश। गंगानाथ जी महाराज जय हो। गंगानाथ जी महाराज, धर्म में विज्ञान तथा विज्ञान में धर्म कितना उचित है या अनुचित है, कृपया मार्गदर्शन देवें। देखो, विज्ञान वही है जिसमें धर्म है, जिसमें धर्म नहीं है वो विनाश है, विज्ञान नहीं है। हमारे धर्म में भी खूब विज्ञान था, ऐसे ऐसे हमारे ऋषि मुनियों ने आविष्कार किए हैं, ऐसे वैसे विमानों के, ऐसे वैसे हथियारों के, ऐसी ऐसी विकसित हमारे ऋषियों ने की हैं, लेकिन उनमें धर्म था, पूर्ण धर्म था, इसलिए उनका साइड इफेक्ट नहीं हुआ। आज के विज्ञान में धर्म नहीं है, इसलिए उसका दुष्प्रभाव हम देख रहे हैं। वर्तमान में जो हमें दुष्प्रभाव मिल रहा है इससे ज़्यादा कोई है नहीं। हमने खूब बड़े बड़े विमान बना दिए, हजारों की संख्या में, सैकड़ों की संख्या में लोग बैठ करके कहाँ से कहाँ जा सकते हैं। सैटेलाइट हमने चांद पे पहुंचा दिया, बहुत विकास। लेकिन बहुत सारे जो विकास हमने किए हैं, विज्ञान बढ़ा है, उन उस विज्ञान में धर्म नहीं है, और जिस विज्ञान में धर्म नहीं है वो विनाश की ओर ले जाएगा।
इसलिए विज्ञान में धर्म बहुत ही ज़रूरी है। हर जगह, जैसे पहले सवाल आया था ना, हर जगह धर्म जरूरी है। जय हो श्री राम सैनी सेल, जय CLC. वर्तमान शिक्षा पद्धति सनातन संस्कृति तो दूर क्यों ले जा रही है महाराज? ये तो षड्यंत्र है साहब, दूसरी जगह बैठेंगे तब चर्चा करेंगे। किसी व्यक्ति को, किसी परिवार को, किसी समाज को और किसी देश को दुर्बल करना है, नष्ट करना है, तो उस देश के लोगों में, उस परिवार के लोगों में, उस व्यक्ति में कुसंस्कार भर दो। गाँव में कहावत चालिया करती पहली, अब भी चालती उसी, कोई से बदलो लेना हो तो बाहर दारू पानी सिखा दो। आ कहावत गाँव में चालती को कोई से बदलो लेना है तो दारू पानी सिखा दो, मतलब भी मैं कुसंस्कार सिखा दो, गलत लत सिखा दो, बताइए वो नष्ट हो जैसी। तो किसी देश की सारी स्थितियां खत्म करनी है, देश को कमज़ोर करना है, तो वहाँ की शिक्षा पद्धति नष्ट कर दो। और वो भारत जैसी देश की शिक्षा जिसकी कल्पना मात्र से ही एक बहुत बड़ा भाव मन में बनता है, तो उसको नष्ट करने के लिए तो ये सब षड्यंत्र लंबा चल ही रहा है। कमल कुमार सैनी महाराज जी, धारा थ्री ए हटाने की आवाज़ बुलंद होनी चाहिए, आप इस मुहिम में लीडरशिप करें। ठीक है, ये भी एक शिक्षा का विषय है तो इस पे ही चर्चा करेंगे। महाराज जी से एक प्रश्न है कि आज के बच्चे फास्ट फूड ये आ गया, हमने अभी चर्चा करी ली, घर में गौ माता का पालन करना शुरू कर दो, सब ठीक हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, फास्ट फूड गौ गौ सेवा तो बहुत ही आवश्यक है। अब गौ सेवा को विषय तो बोलांगा तो बाहर समझ में को नहीं आओ कहीं। वर्तमान शिक्षा पद्धति में सनातन संस्कृति बिल्कुल। ओम प्रकाश जी गोरा महाराज जी को नम और ओम अपनी भाषा में वार्ता ही मान्यता कौन मिली, अपनी भाषा ने भी मान्यता मिलनी चाहिए, और नहीं मिले तो आपने तो बोलो, कम से कम मैं तो बोलूँ आज ही हिंदी में बोल लूँ, नहीं तो मैं तो मारवाड़ी में मन तो अच्छो लागे बोलनो, मान्यता कद देवेगी, लेकिन आपने तो मान्यता दीड़ी रखो। आपा तो हिंदी बोलकर बहुत बढ़िया बड़ो बढ़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। जटे मारवाड़ी से काम निकले बड़े चलानी चाहिए ना, आगलन मारवाड़ी समझ में नहीं आवे जब तो चलो हिंदी अंग्रेजी सारी भाषा बोलो, लेकिन आपा घर में भी बच्चा ने हिंदी सिखानी, हिंदी बोलनी बहुत बात समझा। बहुत सारे सवाल हैं, समय ज़्यादा हो गया, लेकिन कुछ कुछ सवाल। सौ जगह एक एक फुट खड्डा खोदने से अच्छा एक ही जगह सौ फुट खड्डा खोदा जाए, सफलता जरूर मिलेगी। बहुत बढ़िया सा है रामदेव जी सेसमा, रामदेव जी सेसमा को बहुत बढ़िया सवाल है। सैनी बॉय सुभाष महाराज जी, जब हम अपने धर्म का प्रचार करते हैं तो हमारे ही लोग द्वारा उनका विरोध किया जाता है, तो इस बुराई को कैसे दूर करें? कोई क्या करता है उसकी सोचने की आवश्यकता नहीं, मैं क्या कर रहा हूँ वो सोचने की आवश्यकता है। अच्छा कार्य कर रहे हैं तो बाधाएं आती हैं, उनको भी पार करना आवश्यक है।
कोई कुछ भी बोले, मैं धर्म का कार्य कर रहा हूँ, ये बहुत अच्छी बात है, मैं अच्छा कार्य कर रहा हूँ, ये बहुत अच्छी बात है। कोई क्या कर रहा है उसमें हमें ध्यान नहीं देना है। रुकावटें हर जगह आती रहती हैं, उन बाधाओं को पार करना ही तो जीवन का मूल्य है। धर्म के मार्ग पे जो चलेगा उस पर ज़्यादा बाधाएं आएंगी, क्योंकि पाप के मार्ग पे चल रहा है वो तो खुद बाधा ही है। तो बाधा पे बाधा क्या आएगी? बाधा तो वहीं आ सकता है, आ सकती है जहाँ बाधा से बचने का जो कोई प्रयत्न करे। धर्म पे मार्ग चलने का मतलब है बाधा को बच बचाना। धर्म के मार्ग पे चलेंगे तो बाधाएं आएंगी। इसलिए आज का युवा तनाव, चिड़चिड़ापन से लेकर आधुनिकता की तरफ बढ़ रहा है। युवाओं को एक संदेश दें, क्योंकि ज़्यादातर लोग कहते हैं कि समाज ने उन्हें क्या दिया है, मगर ज़रूरी यह है वे समाज को क्या दें। एक संदेश दे प्रभु। बिल्कुल चिड़चिड़ापन तो आजकल बहुत ही होगो वास्तव में। देखा घर परिवार का मायने मन तो यहाँ सब बच्चा मेरे घर परिवार में चिड़चिड़ापन सो होगो सब। यो सब क्यों ये चिड़चिड़ापन? मन में जो एक यहाँ अवसाद सो यो आवे ना, ये बहुत बड़ो कारण है यो। आपा एक तो यो आधुनिकता की तरफ बहुत फैल गया, सारे दिन मोबाइल ही मोबाइल में लागे रहे। तो अच्छो संगीत सुननो, अच्छे लोगों में बैठकर अच्छी चर्चा करनो, पुरानी कहानियाँ सुननो, धर्म की बातें सुननो और परिवार के साथ बैठकर समय बितानो, बड़े बुजुर्गों की कहानियाँ सुननी, ये सब खत्म होने से व्यक्ति चिड़। देखो एक स्वभाव है, ये चीज़ ना आप यह समझ सका जहाँ स्वभाव की हर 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 व्यक्ति को और हर प्राणी को हर वस्तु को एक स्वभाव है। अगर वो स्वभाव के विपरीत चालन लाग जावे ना तो बे में चिड़चिड़ापन नहीं आवे। फिर एक जहाँ एक एक पक्षी है, तोतो, तोतो है भी तोता ने ते पिंजरे में लाकर बंद कर दो। अच्छा तोता ने शेर की उदाहरण ले लो, एक शेर है, शेर को स्वभाव थे जानो, जंगल में रहना, जंगल का राजा शेर, स्वभाव एकदम बया। अब भी शेर ने पिंजरे में लाकर बंद कर दियो, वो शेर कुत्ते के बराबर हो जैसी, उसी को नहीं उसी सर्कस हम कौन देखा कि आप शेर जगह ने वो एक सर्कस वालो शेर ने भी कुत्ता कितनी नचावे बोलो। अब वो शेर को वास्तविक जो स्वभाव हो बिन पिंजरे में लाने से और भी की यह स्थिति होगी। तो भैया व्यक्ति को स्वभाव है प्रेम, करुणा, दया, वो स्वभाव है व्यक्ति को कि व्यक्ति के मन में प्रेम जागृत हुए, करुणा जागृत हुए, दया जागृत हुए, अपनत्व जागृत हुए, आप में बैठकर वो हंसी खुशी की बातें करे, खुद के मन की कोई से शेयर करे और विश्वास पैदा करे, वो स्वभाव है व्यक्ति को। और वो जब व्यक्ति के मन में खत्म हो जावे, जब वो चिड़चिड़ापन हुए, न तो व्यक्ति प्रेम करे कोई से, न कोई पर वो विश्वास करे, करुणा दया वो जाने को नहीं के ही तो इसलिए ये चीज़ें नष्ट होने से और भी जीव के मायने चिड़चिड़ापन आ जावे।
और मोबाइल सोशल मीडिया ये तो आज दुश्मन है इस चीज़ का, मित्र भी अठे ही, भाईला भी सब कुछ लेन देन, इसलिए ये सब मन में रखना जरूरी है। आज CLC का जगह बॉस ही श्रवण जी बन कदे चिड़चिड़ापन देखियो केवल हजारा की संख्या में जब कार्यक्रम हुआ तो भी बांको वही स्वभाव है, साधु संत बांके ना आयड़ा ही तो भी बांको बच्चा को सो स्वभाव है, और बच्चा में ही तो भी बांको बच्चा को सो स्वभाव है। बा आपका ओरिजिनल स्वभाव ने कदे छोड़ियो को नहीं, और नहीं छोड़ियो जद बा में कदे ही कोई तनाव देखियो को नहीं, मत तो मत तो कदे थे भी कौन देखियो उसी के श्रवण जी ने कदे तनाव में देखा हो, कदे ही कौन देखा, इसलिए क्योंकि आपको वो ओरिजिनल जो स्वभाव है हंसी खुशी को, एक मस्ती आलो, एक हंसी ठिठोली आलो जो स्वभाव है वह बिना छोड़ियो को नहीं, और वो ही कड़े छोड़ देने। या बॉस की तरह वास्तविक बॉस अगर बन जाए जी आज का आधुनिक बॉस को नहीं, बॉस बॉस तो बॉस, बॉस यहाँ रहोगे तो बांगो वास्तविकता एक ओरिजिनलिटी बा खत्म हो जाए। इसलिए ओरिजिनलिटी जो एक है बा बहुत ही समझने की आवश्यकता। अब बच्चों है, अब बच्चों देखो हंसे को भी, खेलने को भी, इन्हें खेलने को भी, हंसने कूदने को भी, इन भी इन्हें भागने की बच्चों का स्वभाव रहे। अब वो बच्चा ना आप एकदम डांट डांट कर एकदम नहीं पढ़ना ही सब करना खेलना बंद रह, वो भी कोई चिड़चिड़ापन आई सी ना। बच्चा ने पढ़ाई पढ़ाई जरूरी है, लेकिन कुछ समय बिना खेल कूदने के लिए भी, अपना बैठने के लिए भी, खानी कर कहानियाँ सुनने के लिए भी कुछ समय चौबीस घंटा में चाहे आप आधा घंटा एक घंटा ही देवा, बस जरूरी है। और आजकल मेरो तो मानना ये है कि जो बच्चा को ये सब चीज़ें जो ही ना खत्म होगी, इसलिए इसलिए ज़्यादा चिड़चिड़ापन होगा। वह वहाँ खेल कूद की एकदम प्रक्रिया कुछ कुछ मनोरंजन की, सात्विक मनोरंजन की बस सब चीज़ें खत्म होने के कारण ये सब चिड़चिड़ापन की स्थिति होती जा रही है। इसलिए एक वास्तविक स्वभाव के समय हुआ, वास्तविक जो ये देख ले, वास्तविक जो स्वभाव की बात है हर व्यक्ति की, वह छोड़ता जा रहा। हाँ इसलिए हाँ सात चालीस समय और भी काफ़ी सवाल आपके आ रहे हैं, उन पे हम चर्चा करते हैं, लेकिन ये प्रतिदिन लाइव का साढ़े छः का समय होता है और यहाँ अभी आरती का भी पौनी आठ सात पैंतालीस आरती का समय होने लग जाता है, तो आरती में जाना पड़ेगा, इसलिए चर्चा हम लंबी नहीं कर सकते। एक रामचंद्र जी, रामकरण जी चौधरी महाराज जी, बच्चों को क्या सवाल है, संस्कारों पे बल देने के लिए भी योगदान, बिल्कुल रामकरण जी को चौधरी को भी सवाल। तो ये सब आपके जो सवाल आए थे उनसे भी चर्चा, उन, उनसे भी हमने कुछ संवाद किया और मेरे जो भाव थे CLC के प्रति वो भी मैंने आपसे साझा किए। और इस अंतिम पड़ाव में मैं आपसे यही कहूँगा, आपको शुभकामना देते हुए आप उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूं। और आपने CLC का चयन किया है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय आपने अपने जीवन में छात्र छात्राओं ने और उनके अभिभावकों ने लिया है। CLC एक विचार है, एक CLC एक कल्पना है, एक CLC सपना है और CLC एक प्रत्येक घर से, प्रत्येक गांव से डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, ये सपना है। CLC कोई व्यक्ति नहीं है, CLC कोई ऐसा नहीं है, एक CLC बहुत बड़ा बरगद का पेड़ है जो इस देश के निर्माण में कार्य कर रहा है। और मैं स्वयं CLC से मित्र के भाव से जुड़कर स्वयं से अपना गौरवान्वित महसूस करता हूँ और CLC का एक मैं हिस्सा हूँ। मैं इस भाव से बताऊँ, जब भी कोई मेरे पास, क्योंकि सबको पता है महाराज CLC के एक हिस्से हैं, तो मेरे पास भी बच्चों के एडमिशन से लेकर के अन्य कार्यों से लेकर के लोगों के फ़ोन सूचनाएं आती रहती हैं, लेकिन कभी भी मुझे याद नहीं है कि ये कार्य करने के लिए मुझे श्रवण जी को कहना पड़ा। मैं ओंकार जी को भी कहता हूँ और मैसेज ही करता हूँ, और बहुत बार तो कहने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती, सीधे जा कर के भी महाराज ने भेजा तो वहाँ काम होता है। इतना ये हक जो है CLC ने मुझे दिया है, इस आधार पे मैं कहता हूँ कि एक CLC का मैं हिस्सा हूँ और ऐसे परिवार का हिस्सा बन करके मुझे भी गौरवान्वित महसूस होता हूँ, गर्व का गौरव का मुझे महसूस होता है। और इसलिए मेरा भी एक श्रवण जी का जो सपना हो, श्रवण जी का नहीं, एक मेरा भी एक सपना है कि जो हमने घर परिवार से डॉक्टर, इंजीनियर और अच्छे अच्छे निकालने का जो सपना हमने लिया है, जैसे मेरे पास अभी पीताम्बर बैठा है, उसने भी अभी पिछले महीने ही जो एन टी एस सी की जो एग्ज़ाम हुई उसमें टॉप किया है पीताम्बर ने। तो ऐसे बहुत से जो बच्चे हैं टॉप करें, ऐसा मैं सोचता हूँ। और पुनः है इस बाहों को समेटते हुए शुभकामना देते हुए CLC परिवार देश के विकास में बहुत बड़ा योगदान करे। मैं श्रवण जी को, ओंकार जी को और उनकी पूरी टीम को शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। और ये लॉकडाउन की स्थिति शीघ्र पूरी हो जाए, उसके साथ बहुत ही बढ़कर के ऊर्जा के साथ हमको सबको लगना है और बच्चों को अच्छे संस्कार देने हैं। पुनः शुभकामनाओं के साथ मैं अपेक्षा करूंगा कि पुनः अवसर मिले तो मुझे ज़रूर समय दीजिए, क्योंकि आज समय कम मिला, आरती हो रही हो रही इसलिए मुझे जल्दी जाना पड़ेगा। कभी पुनः अवसर मिले तो मुझे एक बार परिवार से मिलाने का दोबारा अवसर देना। ओंकार जी और श्रवण जी को पुनः पुनः आभार, अभिनंदन, आपने मुझे यह अवसर प्रदान किया सबसे मिलने के लिए। जय CLC, जय गोमाता, जय हिंद, जय भारत माता।